Kinnari's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे खजूर मोदक। खजूर के मोदक की खासियत है कि ऊपर से शक्कर या गुड़ मिलाना नहीं पड़ता। डायबिटीज के पेशेंट इस प्रसाद को आराम से खा सकते हैं। खजूर की अपनी मिठास से बना ये मोदक काफी स्वादिष्ट लगता है। तो आइए देखते हैं खजूर मोदक कैसे बनाते हैं। आपने अगर अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। वीडियो टैब पे मेरी अपलोड की हुई सारी रेसिपीज मिल जाएगी। सबसे पहले खजूर में से बीज हटाकर मिक्सर जार में क्रश कर लेंगे। हमने लगभग 15 से 20 यानी कि 1 कप खजूर ली है। खजूर पीसकर साइड में रख लेंगे। एक पैन को मध्यम आंच पर गर्म करके 2 टेबलस्पून खसखस ड्राई रोस्ट करेंगे। 2 से 3 मिनट चलाने पर खसखस में रही नमी कम हो जाती है और खसखस का कलर बदल जाता है। खसखस के छोटे छोटे दाने फूटकर लाइट वेट हो जाते हैं। 2-3 मिनट बाद गैस का स्विच बंद कर लेंगे और खसखस को किसी बाउल के अंदर निकाल लेंगे। अभी के लिए खसखस को साइड में रख लेते हैं। इसी पैन को मध्यम आंच पर गर्म करके 1 टीस्पून देसी घी डालेंगे। घी गर्म होते ही पीसी हुई खजूर डालकर 4 से 5 मिनट पकाएंगे। पीसी हुई खजूर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। खजूर को 4-5 मिनट धीमी आंच पर पकने देंगे। अगर जरूरत लगी और आप डालना चाहे तो थोड़ा सा और घी भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ इतने ही घी में खजूर को पका लिया है। खजूर पकने पर उसमें रहा कच्चापन निकल जाता है और उसकी फ्लेवर बढ़ जाती है। ये देखिए, लकड़े के तवे से हमने खजूर को पैन के ऊपर पलटा पलटा के गरम कर लिया है। गैस का स्विच बंद कर लेंगे और खजूर को ठंडा होने के लिए एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे। बाउल के अंदर खजूर को फैला लेंगे जिससे वो जल्दी से ठंडी हो जाए। अब हम इसी पैन के अंदर 1 टीस्पून घी गरम करेंगे। गैस को हमने मध्यम आंच पर रखा हुआ है। घी गरम होते ही बादाम, पिस्ता, अखरोट और काजू की कतरन डालेंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को हमने 1-1 टेबलस्पून लिया हुआ है। सभी ड्राई फ्रूट्स को घी के अंदर 2-3 मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। 2-3 मिनट रोस्ट होने पर गैस का स्विच बंद कर लेंगे।
खजूर के मिश्रण के अंदर 1/4 टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे। इलायची की महक से मोदक स्वादिष्ट बनते हैं। अब हम खजूर के अंदर ड्राई फ्रूट्स मिला लेंगे। खजूर के अंदर ड्राई फ्रूट्स मिलने के बाद इस तरह का मिश्रण तैयार होगा। खजूर के मिश्रण में से छोटा सा एक बॉल बनाकर उसमें से मोदक तैयार करेंगे। बॉल बनाकर इस तरह ऊपर से मोदक का शेप दे देंगे। बॉल को ऊपर से उंगलियों से दबाते हुए मोदक का शेप देंगे और नीचे की ओर से फ्लैट कर लेंगे। ये देखिए, बिना मोल्ड के मोदक तैयार है। चम्मच के पिछले हिस्से की मदद से मोदक के ऊपर लंबी लंबी लाइन बना लेंगे। तो तैयार है हमारा खजूर मोदक। खजूर के मिश्रण में से दूसरा एक बॉल बनाकर उसमें से भी मोदक बना लेंगे। बॉल को ऊपर से मोदक का शेप दे देंगे और छुरी की मदद से लंबी लंबी डिजाइन बना लेंगे। मोदक को नीचे से चपटा कर लेंगे। इसी तरह से हमने सारे मोदक बनाकर तैयार कर लिए हैं। मोदक को गोल गोल घुमाते हुए रोस्ट की हुई खसखस से कोट कर लेंगे। तो तैयार है मीठे, पौष्टिक और स्वादिष्ट खजूर मोदक। मोदक का ganpati बापा को भोग लगाएंगे। आशा है खजूर मोदक की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। ऐसी और नई रेसिपीज के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।